स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। मास्टर सुभाष का आप सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद अब बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आईबी के medical चल रहे हैं जयपुर के अंदर, उनके बारे में। तो डिटेल से हम बात करेंगे कि अभी मेरे एक फ्रेंड से बात हुई जिसका तेरह को medical था और आज वो कम्प्लीटली फ्री हुआ है medical से। तो देखो तीन दिन लग गए उसको, तेरह, चौदह और पंद्रह। आज पंद्रह को फ्री हुआ है वो medical से। तो मैं रिपोर्ट बताता हूँ तेरह तारीख को कितने कैंडिडेट आए थे, कितने का medical हुआ, कितने का डॉक्यूमेंट हुआ और फाइनली आज कितने का medical होके वो घर गए। तो बुलाया था पचास को, पचास को बुलाया था तेरह तारीख को और कैंडिडेट पहुँचे थे सैंतीस। तेरह कैंडिडेट एबसेंट थे तेरह तारीख को, सॉरी हाँ तेरह तारीख को तेरह कैंडिडेट एबसेंट थे, जिसमें से दस को घर भेज दिया था जिनके पास बॉन्ड नहीं था। तो आप भी ध्यान से सुनना, अगर आप जा रहे हो medical करवाने आईबी का तो बॉन्ड को साथ लेके जाना, नहीं आपको वो घर भेज देंगे, वापस से आपको आना और जाना होगा। इससे अच्छा है कि अगर आपका medical आने वाले दिनों में है तो कोशिश करो कल परसों के अंदर आप अपना बॉन्ड बनवा लो। अगर नहीं बनवा पाते हो तो वहाँ जाके आना और उनको बोल देना कि मैं अगले दिन बनवा के ला दूँगा, तो आप अगले दिन बनवा के लेके चले जाना, ठीक है। अब देखते हैं तेरह एबसेंट थे तेरह तारीख को और दस स्टूडेंट को भेज दिया था घर के घर पर। तो अब बच के कितने, सैंतीस, अब सॉरी सत्ताईस बच गए, अब दस को घर भेज दिया था। इसके बाद में दो स्टूडेंट थे जिनका अंगूठा नहीं आया था, थंब इम्प्रेशन जब हुआ था तो उनका अंगूठा मैच नहीं करा, तो दो को वैसे उनको घर भेज दिया था कि दोबारा आने के लिए कहा था, उनको वापस टाइम देंगे और वो वापस अपना करवा के जाएंगे थंब इम्प्रेशन ऑफलाइन। अब 25 कैंडिडेट थे जिनका डॉक्यूमेंट हुआ, तेरह को ओनली डॉक्यूमेंट किया उन्होंने और बिठाए रखा और शाम को भेज दिया कि आप घर जाना कल आना। फिर अगले दिन जैसे ही वो आए फोर्टीन तारीख को, फोर्टीन को उनको लेकर गए हॉस्पिटल में और हॉस्पिटल था उनका काउंटी हॉस्पिटल। तो अब जो आईबी वाले हैं, क्योंकि आईबी का जो सेंटर है शास्त्री नगर के अंदर है आरपीए के पास, और वहीं उनके जो नज़दीक हॉस्पिटल पड़ता है वो है उनका काउंटी हॉस्पिटल शास्त्री नगर के अंदर। तो वहाँ लेकर गए। पहले दिन उनकी पर्ची कटी, पर्ची कटने के बाद उनका ब्लड हुआ, यूरिन हुआ, एक्सरा हुआ, ईसीजी हुआ और ईसीजी के अलावा आपके जो सोनोग्राफी हुई, उनकी सोनोग्राफी भी हुई थी, बताया उसने कि सोनोग्राफी भी हुई है उनकी और ये सारे टेस्ट हुए। इनका रिजल्ट आने में टाइम लग गया था तो उनको दो बजे तीन बजे के आसपास घर भेज दिया, अगले दिन आना। फिर वो गए आज पंद्रह को, पंद्रह को उनकी सारी रिपोर्ट आई और रिपोर्ट आने के बाद में उनका आज नोकनी हुआ, प्राइवेट प्राइवेट पार्ट चेक हुए। इसके बाद में उनका हुआ प्राइवेट पार्ट चेक होने के बाद में उनका आंखों का हुआ और उनकी जो कलर ब्लाइंड वाली जो बुक होती है वो पढ़वाई गई उनको। और ठीक है, शाम को दो बजे तीन तीन बजे के आसपास उनको फ्री कर दिया था पच्चीस स्टूडेंट को, ठीक है। और बोला गया था अगर किसी के पॉइंट होगा तो पॉइंट को जब आपका या तो आपको मैसेज के द्वारा सूचित कर दिया जाएगा या फिर आपके पास लेटर लेटर आ जाएगा घर के ऊपर अगर किसी चीज़ में आपको पॉइंट मिला है तो। तो बिल्कुल ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आईबी के medical की। फिर भी और भी किसी स्टूडेंट का होगा तो मेरी उससे बात होगी तो मैं आगे की इन्फॉर्मेशन आपको लगातार देता रहूँगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और ध्यान रखना कि अगर आपका medical है तो आप ज़रूर आपका बॉन्ड बनवा के साथ लेकर जाए। जो भी प्रॉपर आपके डॉक्यूमेंट हैं जो मांगे गए हैं वो सारे के सारे आप साथ लेके जाओगे तभी आपका करवाया जाएगा medical. क्योंकि जयपुर कमिश्नरेट का जब हमारा हुआ था तो अगर कोई बॉन्ड नहीं लेकर गया साथ में तो उसको अभी करवा रहे करवा रहे थे और उसको बोल रहे थे कि एक दो दिन के अंदर आके आप अपना बॉन्ड जमा करवा देना। लेकिन यहाँ सीधे घर भेज दे रहे हैं आपको कि आप बॉन्ड लेके आओगे तभी आपका medical कंप्लीट हम करवाएंगे, अदरवाइज़ आपका medical हम नहीं करवाएंगे। तो आप इस चीज़ को अच्छे से याद रखना कि आप अपना बॉन्ड और प्रॉपर जो भी डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं वो सारे डॉक्यूमेंट आप लेके जाओगे और अच्छे से आप medical करवाओगे अपना। और घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसी मेरी उससे बात हुई है बिल्कुल नॉर्मल medical हो रहा है, पूरा कोऑपरेट किया जा रहा है डॉक्टरों के द्वारा। थोड़ी बहुत आगे आपके अगर प्रॉब्लम भी है तो भी घबराए नहीं, आराम से कॉन्फिडेंस रखें। सब कॉन्फिडेंस का खेल है यहाँ हॉस्पिटल के अंदर, गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर। अगर थोड़ा सा आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो आराम से आपका medical होगा, बिल्कुल भी नॉर्मल medical हो रहा है। किसी भी किसी के बहकावे ना आए कि पैसे लग रहे हैं या फिर कुछ और हो रहा है, ऐसा सिस्टम कुछ भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल आपके जेन्युइन तरीके से medical लिया जा रहा है। और आप अपने अपने ऊपर भरोसा रखिए कि जो आप हैं जैसे हैं बिल्कुल फिट हैं, ठीक है। और जब आपका आंखों का होता है, मेन यहाँ सिर्फ आंखों का है, और दूसरा है आपका जब ईसीजी होता है तब आप थोड़ा सा खाना खा के जाओ, फ्रूट वगैरह कुछ अपने साथ लेके जाना। आप बाहर भी वहाँ मिल जाएंगे तो वहाँ से भी आप फ्रूट वगैरह कुछ ले सकते हो। और जैसे अगर आपका खाना वगैरह कुछ खाओगे आप तो आपका जो ईसीजी होगा वो बिल्कुल नॉर्मल आएगा, आपकी धड़कन थोड़ी सी कम बढ़ेगी वहाँ, क्योंकि घबराहट की वजह से और ऐसा लगता है क्या मैं फेल ना हो जाऊँ, ये तो ये चलता रहता है माइंड के अंदर। आपके साथ था, हमारे साथ भी ऐसा ही था। तो ये नॉर्मली सभी के साथ ऐसा होता है कि घबराहट होती है ऑटोमेटिकली, क्योंकि सामने वाला चाहे आपको कितना ही कोऑपरेट करे कि ठीक है नॉर्मल है, ठीक सब ठीक हो जाएगा, लेकिन खुद को ऐसा महसूस होता है कि यार मेरा आगे वाला गया, मेरा नंबर है तो पता नहीं क्या होगा। तो ऐसा सभी के साथ होता है, हमारे साथ भी था और आपके साथ भी होगा। तो बिल्कुल नॉर्मल रहिए, आराम से ठंडा पानी पिए और जितना फ्रूट खा सकते हैं फ्रूट खाए, जितना आपका पेट भरा रहेगा उतना ही आपकी धड़कन थोड़ी ठीक रहेगी और माइंड थोड़ा शांत रहेगा।
आराम से उसका ध्यान रखना। इसके अलावा आपका आँखों का है, आँखों का चार्ट आप जो आपके साथ ऑफिसर जाएगा उससे आप पूछ लेना कि कौन सा आँखों का चार्ट है, उसकी पिक वगैरह आप ले लेना फ़ोन से, अगर फ़ोन ले जाने देते हैं तो, या फिर चार्ट आप देख लेना, उसको अपने कागज़ पे लिख लेना और उसको बार बार रिपीट करना। आपको अगर चार्ट याद हो जाएगा तो जब आपसे डॉक्टर पूछेगा तो आप कॉन्फिडेंसली उसको बिल्कुल लगातार पढ़ोगे तो उसको लगेगा कि बिल्कुल बच्चों को आराम से दिखता है, कोई प्रॉब्लम नहीं इसकी आँखों पे। अगर जो स्टूडेंट अटकता है बोलने में तो उसी से वो गौर से पढ़वाता है फिर चार्ट को, क्योंकि उसको थोड़ा सा डाउट हो जाता है कि इसको थोड़ा दिखने में प्रॉब्लम है, ठीक है। और इसके अलावा जो कलर ब्लाइंड वाली बुक है उसको अगर आप ध्यान से पढ़ोगे, ठीक है, जल्दबाजी नहीं करनी है। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आराम से उसको देखो, अक्षरों को डॉक्टर इतनी जल्दी नहीं करता है, आराम से आपको देखने का मौका देता है, उसको देखो, समझो क्या लिखा हुआ है, फिर उसके बाद में बोलो आराम से। फिर जैसे आप वो शब्द बोलोगे उसके बाद में नेक्स्ट जो पन्ना है उसको उलटता है डॉक्टर, जल्दबाजी में नहीं उलटता है, आपको आराम से दिखेगा तब वो उल्टेगा, ठीक है। तो ये बात थी इस आईबी के medical की। तो फिर भी अगर मुझे कोई नई जानकारी मिलती है तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और चैनल के ऊपर आप नए हो तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।